नमस्कार दोस्तों, मैं raghavpratap स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल Technology & Invention पे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देखते हैं ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिलते रहते हैं। अगर आपको वीडियोस हमारे पसंद आते हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन को, जिससे हमारे वीडियोस, आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले वीडियो को, आज के वीडियो के टॉपिक के बारे में बताता हूँ। वीडियो में मैंने आज जो टॉपिक रखा है हमारा है वो रेल प्रेशर सेंसर। आप कितना यूज़फुल है ये सेंसर और हमारी डीजल गाड़ियों में क्यों इसको लगाया गया है, क्या इसकी वर्किंग है, सारे कैसे इसको सप्लाई प्रोवाइड की जाती है, तो सारी इसकी वर्किंग प्रोसेस को समझेंगे। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, जो आप ये इमेज में देख रहे हैं ये हमारा रेल प्रेशर सेंसर है। मोस्टली आप इसको जहाँ भी हमारी ये गाड़ी में फिटेड रहता है, ये हमारे कॉमन रेल है। ये कॉमन रेल पे प्रेशर, ये आप जब ये पोर्शन देख रहे हैं, ये हमारा रेल प्रेशर सेंसर इस कॉमन रेल में फिटेड है। और इस तरह दूसरी तरफ हमारा ये जो इसमें PRV valve यानी pressure relief valve common rail में फिटेड रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो बात कर रहे थे हम रेल प्रेशर सेंसर की। ये हमारी कॉमन रेल में फिट रहता है, जैसा कि इसका नाम आपको देख रहे हैं रेल प्रेशर सेंसर। जो हमारी कॉमन रेल में प्रेशर हमारे हाई प्रेशर पंप के द्वारा जो बिल्ड किया जाता है, उस प्रेशर को सेंस करके ये ECM तक सिग्नल पहुंचाता है। बेसिकली बस इसका इतना पर्पज़ है कि ये उस प्रेशर को सेंस करके in the form of voltage, voltage की फॉर्म में ECU को सिग्नल देता है कि कितना हमारी रेल में प्रेशर बिल्ड है। ठीक है, बेसिकली जब हम बात करते हैं तो किस तरीके से ये हमारे ECU को सिग्नल पहुंचाता है, तो हम इसी पे पॉइंट पे बात करेंगे। तो इसमें आपको जब ये देखेंगे आप, तीन वायर हैं आपको। तो हमारी जो फर्स्ट वन वायर है ये हमारी सिग्नल की वायर है, जो हमारे ECM से ये प्राप्त करेगा, जो कि 5 वोल्ट इसको मिलेगी। ठीक है, सेकंड है, फर्स्ट हो गई हमारी supply wire, supply voltage 5 volt, और दूसरी होगी हमारी सिग्नल की, जो ये ECU को सेंस करके सिग्नल प्रोवाइड करेगा। और किस तरीके से करेगा, मान लीजिए हमारी जो कॉमन रेल है उसमें 300 से 350 बार का प्रेशर रहता है। जब 300 से 350 बार का प्रेशर रहता है, उस प्रेशर पे हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो जिस टाइम हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी 0.5 वोल्ट ये आपको आप चेक करेंगे, जिस टाइम हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी 0.5 वोल्ट आपको सिग्नल वायर में करंट मिलेगा। ठीक है, जैसे जैसे गाड़ी को ड्राइवर एक्सेलरेट करेगा या अकॉर्डिंग टू लोड पड़ेगा गाड़ी पे, तो एक्सेलरेटर की ज़रूरत पड़ेगी, तो 0.5 से 1 वोल्ट, 1 वोल्ट, जैसे कि हमारा 1000 बार का प्रेशर हुआ, ऐसे ही जब तक ये 1600 बार प्रेशर पहुंचेगा, जो मैक्सिमम है इसका, जो मैक्सिमम लोड पे ये परफॉर्म करेगा, तो 4.5 वोल्ट तक ये प्रेशर आपको शो करेगा।
और जो रह गई हमारी थर्ड वायर, तो जो ये थर्ड वायर है ये है आपकी ग्राउंड जो ECM से, तो आप जब इसमें चेक करेंगे तो आपको अप्रॉक्स 2 वोल्ट के करीब ग्राउंड मिलेगा। कि वोल्टेज की सप्लाई या ग्राउंड की सप्लाई मेरे बताने का पर्पज़ ये है कि जैसे कि मान लीजिए आप चेक कर रहे हैं, अगर सप्लाई वोल्टेज में आपको 5 वोल्ट से ज़्यादा करंट मिल रहा है या 5 वोल्ट से कम करंट मिल रहा है। उसके बाद जो मेन हमारी गाड़ी में प्रॉब्लम आती है वो है सिग्नल वोल्टेज की। मान लीजिए सेकंड वायर में जब आप चेक कर रहे हैं और ये जब हमारा 0.5 वोल्ट से लेके 4.5 वोल्ट के बीच में ही वेरी करेगा according to the vehicle load, ठीक है। अगर आपको ये 0 वोल्ट मिलता है, मान लीजिए गाड़ी आप स्टार्ट कर रहे हैं और मतलब स्टार्ट करते टाइम सिंगल वायर में 0 वोल्ट मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं आपकी वायर में या सेंसर सेंस ही नहीं कर रहा, फिर तो सीधा आपका सेंसर चेंज ही होगा। या 4.5 वोल्ट से अबव, मान लीजिए 5 वोल्ट का मिल गया, अगर 5 वोल्ट मिल गया आपको सिग्नल वाले वायर में, तो इसका मतलब ये है ये डेंसो कंपनी का और हमारा जो बॉश वाला जो रेल प्रेशर सेंसर है मैं उसकी वोल्टेज बता रहा हूँ, और किसी कंपनी का अगर आपको मिलता है तो हो सकता है उसकी वोल्टेज अलग हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो मेन पर्पज़ हमारा ये था कि अब हम ये डिसाइड कर सकते हैं इस वोल्टेज को चेक करने के बाद कि हमारा रेल प्रेशर सेंसर ओके है या नहीं है, ये तीनों सप्लाई चेक करने के बाद, ठीक है फ्रेंड्स। आगे बात करते हैं हम इसमें कि जो हमारा इससे रिलेटेड एरर कोड आते हैं हमारी गाड़ी में, SML की गाड़ियों में मीटर सेट में भी आता है, ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक जो हमारी गाड़ियाँ आई हैं तो मीटर सेट में ये प्रोविज़न दिया गया है कि कोई भी गाड़ी में अगर एरर कोड आएगा तो हमारे मीटर शो में रिफ्लेक्ट करेगा, जिससे हमारे ड्राइवर भाई जल्दी से समझ पाएंगे कि हमारी गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, या किसी भी डीलर पॉइंट से जो कंप्लेंट करेंगे कि हमारी गाड़ी में ये एरर कोड आया तो वो उसको इंडिकेट कर पाएँ। तो फ्रेंड्स पहले ये आप दोनों देखेंगे 0087 और 0088 जो दोनों एरर कोड हैं ये रिलेटेड टू रेल प्रेशर हैं। एक में हमारा जो हमारा 0087 है वो प्रेशर लो आ रहा है, यानी कि रेल में उतना प्रेशर नहीं है जितने पे गाड़ी स्टार्ट हो जाए, ठीक है। और 0088 में प्रेशर टू हाई। अब इसका मतलब डायरेक्टली हम ये नहीं लगा सकते कि रेल में प्रेशर या तो है ही नहीं, लो का मतलब, या हाई का मतलब बहुत ज़्यादा हो गया है। हो सकता है हमारा सेंसर काम ना कर रहा हो, हो सकता है हमारी कोई सेंसर कनेक्टेड वायर है जो काम नहीं कर रही है, जिसकी वजह से रेल प्रेशर शो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारी गाड़ी में स्टार्टिंग और एरर कोड जनरेट होना, स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आ रहा, नोकिंग साउंड होना, पुअर पिकअप, एवरेज में दिक्कत, स्टार्टिंग में दिक्कत, सारी प्रॉब्लम इसकी वजह से। और ये बाकी के जो तीन कोड देख रहे हैं आप, 0190, 0191, 0192 और 0193 भी आपको देखने को मिलेगा। तो इन तीनों केसेस में आपकी रेल प्रेशर सेंसर की वायर आपको चेक करनी रहेगी कि कहीं वायर में कोई कट लग गया है या वायर कहीं से शॉर्ट सर्किट हो रही है, कहीं से अर्थ ले रही है, ठीक है। तो ये था हमारा एक जनरल प्रोसेस हमारे रेल प्रेशर सेंसर को चेक करने का, जो हमारी SML की या महिंद्रा की या किसी भी गाड़ी में आपको रेल प्रेशर सेंसर चेक करना है जिसमें हमारा डेंसो या बॉस कंपनी का कॉमन रेल सिस्टम फिटेड है, CRDI system, common rail direct injection system, तो इसको हम इस तरीके से चेक कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ आज का हमारा ये video आपके समझ में आया होगा। अगर इस video से रिलेटेड या आपको CRDI system से रिलेटेड कोई भी कंप्लेंट है तो हमें कमेंट करें, हम ज़रूर आपको रिप्लाई करेंगे। अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, thank you very much.